नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 और 7 दिसंबर तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आप सभी के लिए 10 बड़ी और भयंकर खुशखबरी लेकर आया हूं। दोस्तों, बिल्कुल ही अकेले में देखना। जी हाँ दोस्तों, ये जो बड़ी खुशखबरी है सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल भी दोस्तों आज का यह बातों को आप मजाक मत समझिएगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप सभी के जीवन काल में अब वो बड़ा इतिहास बनने वाला है जो कि दोस्तों आपके जीवन काल के सारे दुश्मनों के होश उड़ा देंगे। जी हाँ दोस्तों, और अगर आप इन बातों पर यकीन करेंगे और दोस्तों अगर आप इन बातों को समझेंगे तो दोस्तों आप सभी के जीवन काल में ईश्वर की वह दिव्य शक्ति प्राप्त होगी, जिनसे दोस्तों आप सभी के जीवन काल में वो मोहमाया की दुनिया से आप दूर हो जाएंगे, जिनसे आपको बहुत ही संकट और समस्याओं का सामना करना पड़ा है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही गंभीर वीडियो है, बहुत ही गहरी विचार आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और गहरी तरीके से आप समझिएगा। जी हाँ दोस्तों, ये बड़ी खुशखबरी आप सभी के जीवन काल में बिल्कुल ही भगवान का दिया हुआ वरदान है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इन्हें समझ लेंगे, इन्हें जान लेंगे कि कैसी आपको ये खुशखबरी मिलने वाली है, कौन कौन सी बातों को ध्यान में रखना है दोस्तों, कौन कौन से क्षेत्रों में खुशखबरी आपको मिलने वाली है। दोस्तों अगर आप इन बातों को समझ लेंगे और कौन से क्षेत्रों में आपको विशेष सावधानियां रखनी है, अगर आप इन्हें जान लेंगे तो दोस्तों आप सभी के जीवन काल में भगवान की माया प्रारंभ हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, और जो भी चमत्कार आप सभी के जीवन काल में होंगे दोस्तों सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे, देखकर आपके आंखों में खुशी के आंसू नहीं रुकेंगे। जी हाँ दोस्तों, दरअसल दोस्तों आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि 82 सालों के बाद आप सभी के कुंडली में 3 ग्रहों का मिलनसार हो चुका है, जिनके कारण दोस्तों महालक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद प्राप्त होगा, महाबली हनुमान जी का आसीम आशीर्वाद प्राप्त होगा और न्याय के देवता भगवान शनिदेव का भी आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आने वाले 2 दिनों के अंदर 3 ग्रहों का मिलनसार आप सभी के कुंडली में दिव्य शक्ति का निर्माण कर रहा है, जिनके कारण दोस्तों आने वाले 2 दिनों में आपको 10 बड़ी और भयंकर खुशखबरी मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, और इन बातों को आप बिल्कुल ही चुपचाप अकेले में ही देखना। जी हाँ दोस्तों, इन बातों को आप किसी के कानों कान खबर होने मत दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये आपके जीवन की सफलता की वह चाबी है जो कि दोस्तों आप सभी के भाग्य के दरवाजे को खोल सकता है। और दोस्तों यह बात अगर आप किसी को बता देंगे तो दोस्तों वो आपके ही लाभ पर लात मार सकता है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ऐसे में सतर्क और सावधान हो जाएं। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो जानकारी देने वाले हैं, महत्वपूर्ण बात बताने वाले हैं, दोस्तों बिल्कुल ही उन्हें मिस मत कीजिएगा और इन्हें अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि यह समय आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान शनिदेव, माँ लक्ष्मी और महाबली हनुमान जी के आसीम आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या क्या सुधार होंगे, क्या क्या चमत्कार करने वाले हैं, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महावीर बजरंगबली, जय माँ लक्ष्मी, जय शनिदेव लिखेंगे, दोस्तों तीनों देवी देवताओं का आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। खुशियां आना आपके घर में प्रारंभ हो जाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें, जिससे कि दोस्तों ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आज दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं आज के एक बहुत ही मधुर और बहुत ही सत्य ज्ञान से, जो कि दोस्तों आप सभी के जीवन काल में इच्छा की वह शक्ति जागृत करेगा, जिनसे दोस्तों आप सभी के जीवन ही बदल जाएगा। आप बहुत सारे गलतियों से बच जाएंगे और बहुत सारे समझदारी आप सभी के जीवन काल में प्रवेश करने वाली है। तो दोस्तों इन बातों को आप भूल कर भी मिस ना करें और शुरू से अंत तक बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और समझिएगा कि एक बार यशोदा माँ यमुना में दीप दान कर रही थी। वो पत्ते में दीप रखकर प्रवाह कर रही थी। उन्होंने देखा कि कोई दीप आगे नहीं जा रहा है। ध्यान से देखा तो कान्हा जी एक लकड़ी को लेकर जल से सारे दीप बाहर निकाल रहे थे। तो माँ कहती है, लल्ला तू ये क्या कर रहे हो? कान्हा कहते हैं, मैया ये सब डूब रहे थे तो मैं इन्हें बचा रहा हूँ। माँ ये सब सुनकर हंसने लगी और बोली, लल्ला तू केको केको बचाएगा? ये सुनकर कान्हा जी ने बहुत सुंदर जवाब दिया, माँ मैंने सबको ठेको थोड़ी ना ले रखो है, जो मेरी ओर आएंगे उनको बचाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, इसलिए हमेशा भगवान के संपर्क में रहें, अपने सच्ची हृदय से भगवान को पूजा पाठ करें, भगवान आपको अवश्य बुरे परिस्थिति में बचाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण जी का यह परम ज्ञान, यह वाणी अगर आपको अच्छा लगा हो, आप समझ पाए हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आज दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले दो दिनों के अंदर आपको कौन सी दस बड़ी और भयंकर खुशखबरी मिलने वाली है और दोस्तों, यह खुशखबरी सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, आपके दुश्मनों को भी होश उड़ जाएंगे। और दोस्तों, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में, प्रत्येक क्षेत्र में मां लक्ष्मी, भगवान शनिदेव और महाबली हनुमान जी के आसीम आशीर्वाद से आपको कौन-कौन से बड़ी खुशखबरी मिलने वाले हैं, कौन-कौन से चमत्कार होने वाले हैं, बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों, इन दो दिनों का समय अवधि में
आपके जीवन में ढेर सारी खुशखबरियां आने वाली हैं। वहीं आपको यह भी बता दें कि आपका जीवन का एक अच्छा समय शुरू हो चुका है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि ज्योतिष का कहना है कि अब आपका बंद किस्मत खुलने वाला है। और हाँ दोस्तों, बताया तो यह भी गया है कि आपकी कुंडली में अब अचानक बड़ा उलटफेर हुआ है, जिसकी वजह से आपको बहुत ही खुशखबरियां मिलने वाले हैं। अब आप लोगों के आने वाले जीवन में किस्मत का पूरा का पूरा साथ मिलने वाला है। इतना ही नहीं दोस्तों, आपके जीवन में धन संपत्ति जो भी परेशानी चली आ रही थी, समस्त परेशानियों का अब चुटकियों में माँ लक्ष्मी समाप्त कर देंगे और आपको पैसों से आर्थिक तंगियां दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, ध्यान रखें कि यह खुशखबरी आपको किसी न किसी तरह से फोन कॉल से, बिजनेस व्यापार से या फिर आपको पुश्तों पुराना धन अचानक या लक्ष्मी माँ की कृपा से मिल सकते हैं। अब आपके सारे सपने क्षण भर में दूर हो जाएंगे। दोस्तों, अपनी विचारधारा तथा योजनाओं पर अमल करने का उचित समय है। आप अपने कार्य को बेहतरीन तरीके से पूरा करने में समक्ष रहेंगे। घर की देखरेख तथा सुख सुविधाओं संबंधित कार्यों में भी आपका बेहतरीन समय व्यतीत होगा। घर में नजदीकी लोगों का आगमन होगा और माहौल सुखनामा रहेगा। आपके मस्तिष्क में नई नई योजनाएं बनेगी जो कि घर तथा व्यवसाय दोनों के लिए बेहतरीन साबित होंगे, इसलिए उन पर तुरंत अमल करना भी शुरू करें।
ग्रह गोचर बहुत ही अनुकूल है। आपकी कोई आर्थिक योजना भलीभूति हो सकती है। अधिकतर काम सुचारू रूप से बनते जाएंगे। मन में सुकून और शांति रहेगी। किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए चल रहे आपके प्रयासों को आज कामयाबी मिल सकती है। सामाजिक दायरा बढ़ेगा तथा कई प्रकार की गतिविधियों में व्यस्तता भी रहेगी। घर की सुख सुविधाओं संबंधित खरीदारी परिवारजनों के साथ सुखनामा समय व्यतीत होगा। किसी भावी लक्ष्य के प्रति संभव है आपके प्रयासों में भी गति आएगी। साथ ही पिछले कुछ गलतियों से सीखकर अपनी कार्य प्रणाली में सुधार लाना कामयाबी देगा। कोई शुभ समाचार मिलने से आप अपने अंदर आत्मविश्वास और नई ऊर्जा महसूस करेंगे। अब अपनी कार्य प्रणाली में बेहतरीन सुधार लाएंगे। किसी विशेष कार्य के प्रति आपकी मेहनत कामयाब होगी।
दोस्तों, पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का समाधान करने में आज कामयाबी मिल सकती है। घर के मरम्मत या सुधार संबंधित योजना बन रही है, वास्तु संबंधी नियमों का भी पालन करें। कुछ समय एकांत अथवा अध्यात्म में भी समय व्यतीत करने से आपके व्यक्तित्व पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, आज घर में किसी प्रिय व्यक्ति के आने से खुशी भरा माहौल रहेगा।
अपने व्यक्तिगत कार्यों पर भी ध्यान दें, क्योंकि दोस्तों आज कड़ी मेहनत और परिश्रम से वह सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी आपने तमन्ना की है। अगर घर परिवर्तन करने की इच्छा है तो और उससे संबंधित योजना बनाने का अनुकूल समय है। दोस्तों आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है, जिसमें नजदीकी मित्रों का भी पूर्ण सहयोग मिलेगा। परिवर्तन संबंधित योजनाओं पर अमल करने का अनुकूल समय है। माता पिता तथा वरिष्ठ जनों का भी सहयोग बना रहेगा। परिवार के सदस्यों के साथ किसी महत्वपूर्ण मसले पर विचार चिंतन भी रहेगा। दोस्तों दिन की शुरुआत में कुछ चुनौतियां रहने वाली है, लेकिन आप अपने व्यवहार और मेहनत से सब कुछ ठीक भी कर लेंगे। आपका कोई सपना साकार करने के लिए आत्मविश्वास और मेहनत की जरूरत है और यह गुण आप में विद्यमान है। विद्यार्थियों को प्रतियोगिता संबंधी परीक्षा में बेहतर परिणाम मिलेंगे। दोस्तों धार्मिक अथवा आध्यात्मिक गतिविधियों में कुछ समय व्यतीत करने से सकारात्मक ऊर्जा महसूस करेंगे। आपका शांतिपूर्ण व्यक्तित्व आपके कार्यों को योजनाबद्ध तरीके से व्यवस्थित करने में सहायक रहेगा। दोस्तों गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल रहेगी। किसी कार्य में चल रही समस्या हल होने वाली है। घर में नजदीकी रिश्तेदारों के आगमन से उत्साह भरा माहौल रहेगा। आपसी मेलजोल तथा विचारों का आदान प्रदान दिनचर्या में भी सकारात्मक परिवर्तन लाएगा। दोस्तों आज पारिवारिक और व्यावसायिक गतिविधियों को लेकर बहुत अधिक भाग दौड़ रहेगी, लेकिन सभी काम व्यवस्थित करने में आपको आनंद भी आएगा। भावनाओं में बहने की बजाय विवेक और चतुराई से परिस्थितियों को अपने पक्ष में करना लाभदायक रहेगा। किसी विशेष कार्य में सफलता के लिए कुछ संघर्ष करना पड़ सकता है, लेकिन सफलता अवश्य भावी है। वहीं फंसा हुआ पैसा आपस मिलने का उचित आसार है। कुछ समय घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ठ व्यक्तियों के साथ भी समय व्यतीत करें। आपको उनके अनुभवों से कोई महत्वपूर्ण जानकारियां मिलेगी। वहीं दोस्तों टाइम मैनेजमेंट ठीक रहने से काम समय पर पूरे हो जाएंगे। लंबे समय से चली किसी चिंता का समाधान मिलने से राहत महसूस करेंगे। किसी विशेष व्यक्ति से लाभदायक संपर्क बनेंगे। अब अपने विचार शैली तथा दिनचर्या में परिवर्तन लाने की कोशिश कामयाब रहेगी। साथ ही साथ दोस्तों घर के रखरखाव अथवा सुधार संबंधित कुछ गतिविधियां होंगी। महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट पर पैसा लगाना फायदेमंद होगा। नजदीकी संबंधियों के साथ मुलाकात का अवसर मिलेगा। प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों को सफलता मिलने के योग बने हुए हैं। प्रयास करते रहे दोस्तों, आपको सफलता निश्चित है। तथा दोस्तों कोई पारिवारिक गलतफहमी दूर होगी, जिससे आपसी संबंधों में पुनः मधुरता आ जाएगी। संतान की शिक्षा या करियर संबंधित कोई महत्वपूर्ण निर्णय पर विचार विमर्श होगा। आपका अभिमान व आत्मविश्वास आपकी उन्नति में सहायक रहेगा। दोस्तों प्रॉपर्टी अथवा वाहन की खरीद फरोख्त संबंधित कोई योजना बन रही है तो उस पर गंभीरता से विचार करें। इस समय परिस्थितियां आपके पक्ष में है। इस दौरान किसी खास व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है, जिनके माध्यम से कुछ लाभदायक संभावना भी बनेगी।
वहीं दोस्तों, अगर आपकी सावधानी के बारे में बात करें तो दोस्तों किसी भी तरह की छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नजरअंदाज ही रखें, वरना असर संबंधों पर भी पड़ेगा। अनावश्यक खर्चों पर कटौती करना बहुत ही जरूरी है। इसमें विद्यार्थियों को भी अपनी पढ़ाई में ज्यादा समय देने की जरूरत है। दोस्तों, सुख सुविधाओं पर खर्चों की अधिकता रहेगी। फाइनेंस संबंधी गतिविधियों को बहुत ही अधिक सावधानी से करने की जरूरत है। किसी किसी समय सब कुछ ठीक होते हुए भी कहीं ना कहीं किसी रिक्तता का एहसास रहेगा। अगर मनन करें तो यह सिर्फ आपका भ्रम ही हो सकता है। दोस्तों, कोई भी प्रॉपर्टी संबंधित मसले को सुलझाते समय सबकी भावना का भी ध्यान रखें। अत्यधिक भागदौड़ और खर्चों की अधिकता रहेगी, लेकिन घबराए नहीं, जल्द ही सावधान भी मिलेगा। काम निकलवाने के लिए व्यापारिक बुद्धि का इस्तेमाल करें। दोस्तों, स्वजनों का साथ बहसबाजी में न पड़े, वरना संबंधों में दरार आएगी। कभी-कभी आलस की वजह से आपके कार्यों में रुकावटें भी आ सकती है। किसी प्रकार की दुविधा की स्थिति में अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपके लिए उचित रहेगी। दोस्तों, सोच विचार में ज्यादा समय न लगाएं, वरना कोई अवसर हाथ से भी निकल जाएगा। बच्चों के समझ संबंधित कोई समस्या का समाधान निकालने में उनका सहयोग करें, इससे उनका मनोबल बढ़ेगा। युवा वर्ग व्यर्थ की मौज मस्ती में समय नष्ट न करें। सामाजिक तथा समिति संबंधित गतिविधियों में भी अपनी उपस्थिति रखें, परंतु साथ ही यह भी ध्यान रखें कि अपनी कोई भी योजना सार्वजनिक ना हो, वरना कोई अन्य व्यक्ति गलत भावना से इसका फायदा उठा सकता है। बच्चों का आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए कठोर नियंत्रण न करके उन्हें अपनी इच्छा अनुसार स्वतंत्रता दें। दोस्तों, आर्थिक मामलों में सतर्कता बरतने की जरूरत है। आपके इमोशनल स्वभाव का कुछ लोग नाजायज फायदा भी उठा सकते हैं, इसलिए कोई भी निर्णय लेने से पहले अपनी योजना पर भली भांति विचार कर लें। युवा वर्ग ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से कहीं अपना ही नुकसान कर बैठेंगे तथा अपने विचारों पर चिंतन करें तथा उन्हें सही दिशा में लगाने से सुकून और शांति मिलेगी। स्वास्थ्य में हल्की फुल्की परेशानी रहने की वजह से आपके कुछ काम अधूरे रह सकते हैं। इस समय किसी भी तरह की आवाजाही करना समय और धन का नुकसान ही रहेगा। दोस्तों, किसी पर भी अधिक भरोसा न करके अपनी काबिलियत पर और योग्यता पर विश्वास रखें तथा अपनी कार्य प्रणाली सीक्रेट रखें। कोई नजदीकी व्यक्ति ही जलन की भावना से समाज व रिश्तेदारों में आपकी आलोचना व बदनामी करने का प्रयास कर सकता है। व्यर्थ की बातों में अपना समय खराब न करें। दोस्तों, सबको खुश रखने की बजाय अपने काम पर ध्यान लगाकर रखें। दिखावा करने की प्रवृत्ति से दूर रहें, इससे आर्थिक नुकसान होने के अलावा और कुछ हासिल नहीं होगा। घर के सदस्यों की सलाह और मार्गदर्शन की अवहेलना करना परिवारजनों को नाराज कर सकता है।
तथा किसी नजदीकी व्यक्ति के साथ मनमुटाव चल रहा है तो उसे जग जाहिर करने की बजाय आपसी वार्तालाप से दूर करने की कोशिश करें। अगर कोई यात्रा का प्लान है तो अभी स्थगित रखें, क्योंकि इस वजह से आपकी दिनचर्या अस्त व्यस्त भी हो सकती है। साथ ही दोस्तों, प्रॉपर्टी आदि से संबंधित कार्य को निपटाने में जल्दबाजी न करें। अपने ऊपर अतिरिक्त कार्यभार न लें, क्योंकि इसका असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। किसी भी प्रकार का पेपर वर्क करते समय अनुभवी व्यक्ति की सलाह अनुभवी व्यक्ति की सलाह अनुभवी व्यक्ति की सलाह पर अमल करना फायदेमंद साबित होगा। वहीं दोस्तों, व्यवसाय की बात करें तो दोस्तों, कारोबार में सफलता पाने के लिए और अधिक परिश्रम और प्रयास करने होंगे। ग्लैमर, कला, सुंदर प्रशासन आदि जैसे व्यवसाय में मन मुताबिक उपलब्धि मिलेगी। कर्मचारियों की गतिविधियों पर भी नजर रखना जरूरी है। विदेश संबंधी व्यवसाय में कोई शुभ समाचार मिल सकता है। कारोबार को लेकर कोई यात्रा भी होगी। अपने काम की क्वालिटी से किसी भी तरह का समझौता न करें और इस बात का जरूर ध्यान रखें कि कहीं आपके ट्रेड सीक्रेट लीक तो नहीं हो रही है। गैर कानूनी गतिविधियों में रुचि न लें। नौकरी पेशा लोगों को उनकी कार्य प्रणाली की वजह से सराहना भी मिलेगी। दोस्तों, कारोबार में योजनाबद्ध तरीके से प्रतिबंधन करें तो दोस्तों मनचाहा लाभ पाने में कामयाब रहेंगे। अधिकतर व्यावसायिक कार्य निर्विघ्न पूरे होते जाएंगे। अपने किसी भी सूचना को दूसरों के साथ शेयर न करें। सरकारी मामलों को समय रहते पूरा कर लें। नौकरी पेशा में स्थान परिवर्तन भी हो सकता है। दोस्तों, नौकरी में स्थान परिवर्तन हो सकता है। अपने बिजनेस पार्टियों के साथ संपर्क में रहें, आपको उचित ऑर्डर और नए अनुबंध मिल सकते हैं। काम सही समय पर पूरे होते जाएंगे, लेकिन अपने सामर्थ्य से ज्यादा लोन ना लें और आर्थिक मामलों में भी सोच समझकर निर्णय लें। नौकरी पेशा लोगों को बदलाव संबंधी मन मुताबिक सूचना मिल सकती है। दोस्तों, व्यावसायिक दृष्टि से समय लाभदायक और उन्नतिदायक रहने वाला है। कार्य क्षेत्र पर अपनी उपस्थिति अनिवार्य रखें। सहयोगियों तथा सहकर्मियों के सुझाव पर भी जरूर ध्यान दें। नौकरी पेशा लोगों के ऊपर कोई नया कार्यभार आ सकता है, परंतु उच्च अधिकारियों का सहयोग भी मिल सकता है। साथ ही साथ दोस्तों, व्यावसायिक संपर्क सूत्र तथा मीडिया के माध्यम से आपको उचित अवसर मिलने के साथ ही फोन कॉल द्वारा कोई महत्वपूर्ण सूचना भी मिलेगी। साथ ही इस समय मार्केटिंग संबंधी कार्यों को स्थगित रखें। किसी बाहरी इंसान की सलाह आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। व्यावसायिक स्थिति आज बेहतर रहेगी, परेशानियां आएगी, लेकिन इस कारण कामों में रुकावटें नहीं आएगी। लेन देन के मामलों में कुछ धोखाधड़ी हो सकती है, इसलिए सावधानी बरतें। नौकरी पेशा लोगों को टारगेट हासिल करने में सफलता मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों, युवाओं को व्यावसायिक समस्या से राहत पाने के लिए कुछ गलत प्रवृत्ति के कार्यों की तरफ रुझान हो सकता है, इसे सावधान रहें और धैर्य बनाकर रखें। आर्थिक स्थिति में सामान्य ही बनी रहेगी। सरकारी सेवारत व्यक्तियों को अचानक ही कहीं ड्यूटी देने का ऑर्डर मिलेगा। दोस्तों, कारोबार में नए काम को शुरू करने से पहले मौजूदा कामों पर ध्यान दें। कर्मचारी तथा सहयोगियों के साथ उचित सामंजस्य बनाकर रखें। जरा सी गलतफहमी आपसी संबंधों को खराब कर सकते हैं, जिसका नकारात्मक असर कार्यशैली पर भी पड़ेगा। साथ ही साथ दोस्तों, कारोबार बढ़ाने या नई योजनाओं पर काम करने के लिए दिन अच्छा है, उसका उचित परिणाम मिलेगा। मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंधित व्यवसाय धीरे धीरे गति पकड़ेंगे। सिर्फ अपनी कार्य क्षमता और अपने निर्णयों पर ही विश्वास रखें। दोस्तों, कार्य क्षेत्र में कुछ चुनौतियां सामने आएगी। आपको अपनी कार्य क्षमता को साबित करने के लिए बहुत अधिक संघर्ष और परिश्रम करना पड़ सकता है। ऐसे में किसी बड़े अधिकारी या राजनीतिज्ञ से आपकी मुलाकात लाभदायक साबित होगी। मल्टीनेशनल कंपनी में कार्यरत लोगों पर अत्यधिक कार्यभार रहेगा। कारोबार में किसी भी तरह का रिस्क लेने से परहेज करें। वर्तमान ग्रह स्थिति के अनुसार नुकसान होने की आशंका है। अगर किसी के साथ पार्टनरशिप करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आपकी यह पार्टनरशिप बहुत ही उत्तम रहेगी तथा दोनों पक्षों के लिए फायदेमंद साबित होगी।
किसी व्यवसाय में साझेदारी की योजना बन रही है तो तुरंत उस पर अमल करें। इस समय परिस्थितियां लाभदायक है। साथ ही धन प्राप्ति के गृह योग बने हुए हैं। कार्य क्षेत्र में किसी प्रकार का परिवर्तन करना भी लाभदायक रहेगा। व्यवसायिक गतिविधियों इन दिनों में सकारात्मक हलचल का समय है। महत्वपूर्ण ऑर्डर मिलने से आर्थिक स्थिति काफी बेहतर हो जाएगी। दोस्तों, आपकी योजना सफल रहेगी। आने वाले दिनों में इनके उचित परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। दोस्तों, आप पिछले समय में जिन कामों को आप पूरा करने के लिए कोशिश कर रहे थे, माँ लक्ष्मी की कृपा से वह पूरे होते जाएंगे। इनकम बढ़ने की भी प्रबल संभावना बन रही है। युवाओं को अपने करियर से संबंधित अच्छे मौके मिल सकते हैं।
वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच घर की किसी समस्या को लेकर वैचारिक मतभेद रहेंगे। प्रेम संबंध में एक दूसरे के प्रति सम्मान की भावना रहेगी। पति पत्नी पारिवारिक व्यवस्था को लेकर कुछ परेशान रहेंगे। प्रेम संबंध को विवाह के लिए पारिवारिक स्वीकृति मिलेगी। वहीं दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो सिर दर्द व मानसिक थकान रहेगी। कुछ समय अपने रुचिपूर्ण कार्य में समय लगाने से सुकून मिलेगा। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु वर्तमान वातावरण की वजह से अपना खान पान और दिनचर्या में समेत रखें।
दोस्तों, एसिडिटी और छाती में जलन जैसी दिक्कतें रहेगी। ज्यादा गरिष्ठ और तली भुनी चीजों का सेवन न करें तथा उचित आहार और आराम भी लेना जरूरी है। थकान और बदन दर्द जैसी स्थिति रहेगी। अत्यधिक कार्यभार की वजह से पैरों में दर्द और थकान महसूस होंगे। उचित आराम भी जरूर लें। दोस्तों, किसी किसी समय थकान और कमजोरी महसूस हो सकती है। इम्यूनिटी स्ट्रांग बनाकर रखें। असंतुलित आहार के साथ साथ व्यायाम और योगा जैसी बातों पर भी ध्यान दें। इससे इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगी। आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, लेकिन घर के किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर चिंता भी रहेगी। लापरवाही बिल्कुल ना करें। घुटनों व जोड़ों में दर्द की समस्या से राहत पाने के लिए नियमित व्यायाम करें तथा संतुलित खान पान रखें। दोस्तों, आज स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। आलस और बेचैनी जैसी स्थिति रहेगी।
आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, सिर्फ अत्यधिक कार्यभार होने की वजह से थकान हावी हो सकती है। लव पार्टनर्स के बीच बेहतर तालमेल बनेगा तथा वर्तमान नकारात्मक परिस्थितियों का असर स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। अपना इम्यून सिस्टम मजबूत रखें। वहीं दोस्तों, कामकाज की अधिकता के कारण तनाव और थकान महसूस होगी। कुछ समय हल्के फुल्के मनोरंजन संबंधित कार्य में भी व्यतीत करें तथा गलत खान पान की वजह से पेट खराब रह सकता है। इस समय अपनी दिनचर्या को सुव्यवस्थित रखना अति आवश्यक है।
दोस्तों बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों माँ लक्ष्मी को ये फूल अति प्रिय है और माँ लक्ष्मी स्वयं कमल के फूल पर विराजमान रहती है। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी की पूजा करते समय अपने हाथों में कमल या गुलाब का फूल रखें और उनको माता लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कर दें। मान्यता है कि ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और तरक्की के योग बनते हैं। दोस्तों शुक्रवार के दिन घर के बनी हुई पहली रोटी गाय को खिला दें, इससे आपकी धन आवक बढ़ेंगे। मैं दोस्तों अब बात करता हूँ आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।